मैक्स कूल फीचर दिया गया है। That's why Honda के ये दो अनमोल रतन हैं, एक है आपका यहाँ पे Honda amaze और दूसरा है Honda सिटी। नमस्कार दोस्तों, kshitij Dwivedi differentVideos के इस एपिसोड वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज ये मेरे सामने खड़ी है 2021 Honda amaze, जो इसका facelift आया है नया वाला। ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है VX CVT 1.2 litres का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। आज के इस वीडियो में देखेंगे आपको इस गाड़ी में कौन कौन से फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं और किस प्राइस पॉइंट पे आती है और कैसी है ये गाड़ी। Honda amaze में आपको पहले भी स्मार्ट की मिलती थी, अब भी आपको स्मार्ट की मिलती है, जहाँ पे आपको लॉक अनलॉक होल्ड करेंगे तो बूट आपका ओपन हो जाता है। और जो क्वालिटी हम देखें तो यहाँ पे आपको प्रीमियम क्रोम की फिनिश दी गई है, साथ ही साथ पीछे आपको प्रीमियम Honda का लोगो देखने के लिए मिलता है क्रोम फिनिश में with piano black insert. Welcome feature आपको देखने के लिए Honda amaze में नहीं मिलता है, जिससे ORVM fold और अनफोल्ड हो जाते हैं ड्यूरिंग लॉक और अनलॉक। ग्लोबल NCAP में इसने 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग अचीव करी है। शुरुआत करते हैं गाड़ी के जो बदलाव की बात है। फ्रंट में देखें तो Honda की सिग्नेचर सॉलिड विंग फेस वाली रेडिएटर ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है। अगर आप इसे ध्यान से देखोगे ना तो जो इसका साइज है वो छोटा कर दिया गया है। पहले ये थोड़ा सा बड़ा आता था, लेकिन यहाँ पे अब क्या किया है, नीचे इन्होंने दो एलिमेंट्स और ऐड कर दिए हैं जो इसके लुक को थोड़ा सा और रिफ्रेश कर रहा है। हेडलैम्प्स की तरफ आएँ तो ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको क्रोम की यहाँ पे स्ट्रिप देखने के लिए मिल जाती है, जो इससे अगेन बहुत एनहांस कर रही है इसके लुक को। जो चेंज मिलता है बड़ा वाला प्रोजेक्टर लैम्प देखने के लिए मिल जाते हैं LED वाले इन्हीं हेडलैम्प सेटअप के अंदर। और ये आपके टर्न इंडिकेटर्स हैं, यहाँ पे आपको DRLs देखने के लिए मिल जाते हैं हेडलैम्प सेटअप के अंदर ही। तो ये इसे काफ़ी खूबसूरत लुक दे देता है। नीचे की तरफ अगर देखें तो एक तो आपको ये प्रीमियमनेस वाला फील देने के लिए क्रोम का यहाँ पे एलिमेंट ऐड किया गया है, साथ ही साथ LED fog lamp देखने के लिए मिल जाता है। बाकी ये लोअर बम्पर की ग्रिल मिलती है, ये स्प्लिटर देखने के लिए मिल जाता है बॉडी कलर में ही। जनरली ये हिस्सा ब्लैक या सिल्वर फिनिश में मिलता है। यहाँ पे एयर इनटेक फॉग लैम्प के जस्ट साइड में भी मिलता है। तो गाड़ी का जो अप डिजाइन मिलता है वो थोड़ा सा और रिफ्रेश मिलता है। साइड से अगर गाड़ी का लुक देखें तो गाड़ी में कोई इतना चेंज नहीं किया गया है, बट गाड़ी काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। मीन्स इतना मतलब जो लुक है इसका काफ़ी सिंपल और सोबर दिया गया है और इस लुक से आप कभी भी बोर नहीं होने वाले हो। टायर दिए गए हैं वो MRF के दिए गए हैं, जहां पे टायर प्रोफाइल है 175/65 R15। ये आपको जो अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलते हैं, basically diamond cut alloy wheels हैं, 15 इंच के हैं। Honda सिटी में आया करते थे, वही सेम अब आपको Honda amaze में देखने के लिए मिलते हैं। ये काफ़ी ब्यूटीफुल और अट्रैक्टिव है, साथ ही साथ बीच में Honda का प्रीमियम लोगो मिलता है। फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक्स देखने के लिए मिल जाते हैं।
और रियर व्हील में आपको ड्रम ब्रेक्स देखने के लिए मिल जाते हैं along with latest generation anti lock braking system with electronic brake force distribution. तो ये काफ़ी अच्छा एक सेफ्टी को एनहांस कर देता है। एरोडायनेमिकली डिजाइंड, बिल्कुल मोल्डेड, बहुत ब्यूटीफुल सुंदर आपको ORVMs देखने के लिए मिलते हैं LED turn indicators के साथ में जो इसमें इंटीग्रेटेड हैं, electrically adjustable as well as foldable. अब चलते हैं इसके डोर हैंडल्स की तरफ। क्रोम डोर हैंडल देखने के लिए मिल जाते हैं जो अगेन प्रीमियमनेस का एक प्रतीक है, जो कि टॉप एंड वेरिएंट की पहचान है जनरली। एक खास बात यहाँ पे ये है कि ये सपोज चाबी आपकी, आपने इसमें जस्ट अंदर डाला हाथ तो आपकी गाड़ी अनलॉक हो जाती है। अब आपको बटन दबाना है तो अब आपकी गाड़ी जो है वो लॉक हो गई। तो यहाँ पे आपको touch sensor based keyless entry देखने के लिए मिलती है और ये जो रिक्वेस्ट सेंसर है इससे सिर्फ गाड़ी लॉक होती है। वेल प्लेस्ड कैरेक्टर लाइंस यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। बोनट में भी आपको बेहतरीन कैरेक्टर लाइंस दी गई हैं जो इसे काफ़ी एरोडायनेमिकली डिज़ाइन बना देता है। एरोडायनेमिक ड्रैग फोर्स और एयर रेजिस्टेंस यहाँ पे मिनिमाइज हो जाता है। इस सेगमेंट में जो कॉम्पैक्ट सिडान है वहाँ पे आपको किसी भी गाड़ी में सनरूफ देखने के लिए नहीं मिलती है। तो ये एक फैक्टर है जो आगे की डेट में जो नई जनरेशन की amaze वगैरह आएगी वो डेफिनेटली आपको सनरूफ देखने के लिए डेफिनेटली मिलेगा। ये कुछ इस तरीके का रूफ है, ब्लैक आउट कुछ भी नहीं है यहाँ पे। बी पिलर में सिर्फ ब्लैक आउट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आज की डेट में भी आपको ये अंदर से ही खुलने वाला मिलेगा, यानी जो अंदर लीवर दिया है उसी से आप इसे खोल सकते हो। इसका जो लीवर है वो ये है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लीवर्स हैं। फ्यूल टैंक खोलने के लिए मिलता है, बोनट खोलने के लिए मिलता है, ये आपका ट्रंक खोलने के लिए मिलता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे 35 लीटर्स की देखने के लिए मिलती है। आ जाते हैं गाड़ी के पीछे वाले लुक की तरफ, तो यहाँ पे भी ज़्यादा चेंज नहीं करा गया है। शार्क फिन एंटीना आपको पिछले वेरिएंट में भी देखने के लिए मिलता था, पिछले जनरेशन में भी, इस जनरेशन में भी मिलता है। विंडशील्ड में डिफॉगर देखने के लिए मिलता है, स्टॉप लैम्प देखने के लिए मिलता है। बूट लिड में भी आपको कुछ इस तरीके का स्पॉइलर वाला डिजाइन देखने के लिए मिल जाता है, एरोडायनेमिक्स के पर्पज से दिया गया है। amaze की यहाँ पे बैजिंग देखने के लिए मिल जाता है। लाइसेंस प्लेट के लिए क्रोम एप्लीक वगैरह नहीं दिया गया है, यहाँ पे जनरली दिया रहता है। बॉडी कलर के ऊपर ही जो Honda का लोगो है उसका कॉन्ट्रास्ट बेहतरीन आ रहा है। VX की बैजिंग दिया गया है और लिखा हुआ है iVTEC, जो पेट्रोल गाड़ी का होने का सबूत है। लैम्प्स की तरफ आते हैं, so it looks really cool. यहाँ पे आपको जो चेंज मिल रहे हैं, ये जो स्ट्रिप्स है ना, it looks more on the sporty side. पहले आपको प्लेन LED वाली जो लाइट थी वो मिलती थी, प्लेन स्ट्रिप थी, मतलब ये दोनों कंटिन्यू थी। टेल लैम्प देखने के लिए मिलता था। ये आपके टर्न इंडिकेटर है, बाकी आपका ये रिवर्स लैम्प है। 4 रिवर्स पार्किंग सेंसर्स देखने के लिए मिलते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे रीडिजाइन बम्पर देखने के लिए मिलता है और ये डिफ्यूजर वाला हिस्सा है उसमें आपको ये क्रोम स्ट्रिप देखने के लिए मिलती है, जो इसे पीछे से भी काफ़ी ब्यूटीफुल और अट्रैक्टिव बनाती है। दो रिफ्लेक्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं और मल्टी एंगल के साथ में रिवर्स पार्किंग कैमरा यहाँ पे दिया गया है।
ये अगर आप नीचे की तरफ देखोगे ना तो यहाँ पे आपको बूट लिड खोलने के लिए रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है, या हम कह सकते हैं electric tail gate release lever. Boot space की अगर बात करें, जो बूट कैपेसिटी है अपर्चर वाइज देखा जाए 2 से 3 बड़े बड़े सूटकेस आपके आराम से आ जाएंगे। 420 लीटर्स का यहाँ पे बूट कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। काफ़ी बड़ा मैसिव बूट स्पेस है। स्पेयर व्हील आपको यहाँ पे स्टील रिम वाला देखने के लिए मिलता है, MRF का ही मिलता है। 175/70 R14 का यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। थोड़ा सा छोटा है जो इसका रिम है, यहाँ पे जो व्हील है वो छोटा है, बाकियों का 15 इंच है। जो इंसुलेशन का मटेरियल है वो भी बेहतरीन यहाँ पे दिया गया है। ओके, अब इसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ा सा देख लेते हैं। जब हम यहाँ पे आपको इसको बंद करके दिखाएंगे ना तो जो इसका थर्ड साउंड आता है that is proof of its build quality. 1.2 litres का 4 सिलेंडर iVTEC petrol engine देखने के लिए मिलता है, जो 90 PS की पावर प्रोड्यूस करता है और 110 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क जनरेट करता है। इंजन बे के लेआउट का आप देख सकते हैं, जो सारे कंपोनेंट्स हैं वो अच्छी तरीके से प्लेस किए गए हैं, ऐसा हौच पौच नहीं लग रहा। ये Honda iVTEC की आप बैजिंग देख सकते हैं और ये 4 सिलेंडर आप यहाँ पे पता कर सकते हो, 1 2 3 4। ये जो मैनिफोल्ड्स आपको दिख रहे हैं इससे आपको पता चल जाएगा कि गाड़ी जो है 4 सिलेंडर है। BS6 है बेसिकली। ऊपर की तरफ बोनेट में अगर आप देखोगे तो इंसुलेशन नहीं दिया गया है, बट इंजन जो है वो काफ़ी साइलेंट है, इतनी ज़्यादा आवाज़ आपको कैबिन में नहीं मिलेगी। एटलीस्ट आपको बाहर भी जब आप खड़े रहते हो तो इंजन लगभग साइलेंट ही रहता है। जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो अगेन अगर हम बोनट के इसके वजन को देखें तो हमें पता चल रहा है हाँ ये सॉलिड गाड़ी है। तो जब इसको बंद करते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छा थर्ड आता है। तो ये 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग का प्रतीक है। अब मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ Honda amaze का इंजन साउंड। ये Honda amaze का इंजन साउंड है। गाड़ी की जो लेंथ है वो 3995 mm की है, तो यानी कि ये सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट आपके सेडान है। जो यहाँ पे विड्थ देखने के लिए मिलती है वो मिलती है 1695 mm की। जो हाइट है वो 1498 mm की देखने के लिए मिल जाती है। व्हील बेस जो है वो 2470 mm का देखने के लिए मिलता है। और जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो 172 mm का देखने के लिए मिलता है, जो कि अनलेडन है। लेडन थोड़ा सा और कम हो जाता है, बट ठीक है, सिटी कंडीशन के लिए बेस्ट गाड़ी है ये। आप थोड़ा सा रफ रोड पे भी चला सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। amaze तो एक रिलायबल और मतलब एक अच्छी बेहतरीन जो है आपको सेडान देखने के लिए मिल जाती है। फिट और फिनिश है वो बेहतरीन है, मतलब हर जो पैनल गैप मिल रहा है ना वो आपको बिल्कुल सेम देखने के लिए मिल रहा है। ये कह लो दरवाज़ों के बीच और रूफ के बीच का कह लो। इंटीरियर्स देखिए आप पहले, इंटीरियर्स देखिए, पूरा जो हेड लाइनर है या रूफ लाइनर है, A pillar, B pillar, C pillar, पूरा आपको बेज कलर में देखने के लिए मिलता है, जो प्रीमियम गाड़ियों में दिखता है अपने को। आपको कैबिन खुला खुला लगता है। डैशबोर्ड देखेंगे तो डुअल टोन फिनिश में देखने के लिए मिलता है, ब्लैक और बेज कलर में। प्रीमियम फैब्रिक अपहोल्स्ट्री की बेज कलर में देखने के लिए मिलती है पूरी अपहोल्स्ट्री, और ये काफ़ी मतलब कंफर्टेबल सीट्स हैं। पूरा बेज कलर का आपको हर सीट में फैब्रिक मिलता है। अच्छा खासा आपको यहाँ पे कॉन्टोर मिल रहा है, जो आपकी ड्राइविंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, आपको काफ़ी सपोर्ट करके रखता है। Lower back support, lumbar support आपको अच्छा यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ये दो हेडरेस्ट आपको देखने के लिए मिल जाते हैं ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए, एडजस्टेबल वाले। हाइट एडजस्टमेंट देखने के लिए मिलते हैं, और जो लीवर की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी यहाँ पे दी गई है। रिक्लाइन आप कर सकते हो, स्लाइड कर सकते हो। तो आपको 6 वे एडजस्टेबल ड्राइविंग सीट देखने के लिए मिल जाती है और 4 वे एडजस्टेबल को ड्राइवर की सीट देखने के लिए मिलती है। पीछे वाले हेडरेस्ट फिक्स्ड देखने के लिए मिल जाते हैं। पीछे की भी जो सीट है वो काफ़ी कंफर्टेबल है। आर्म रेस्ट वो अभी भी नीचे गिरा हुआ मिलता है, तो ये चीज़ ना यहाँ पे होनी चाहिए। छोटी गाड़ी है तो आपका आराम से यहाँ पे आर्म रखा जाएगा, आपको काफ़ी कंफर्ट मिलेगा। यहाँ पे दो होल्डर यहाँ पे आपको मिल जाते हैं इसमें। तो आगे वाली जो ड्राइविंग सीट है मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट करी है, तो मुझे इतना नी रूम मिल रहा है। लेग रूम भी सफिशिएंट है, मैं आराम से बैठ सकता हूँ अंदर घुसेड़ करके अपने पैर को, तो मुझे इतनी प्रॉब्लम यहाँ पे फेस नहीं करनी पड़ेगी। So that is good. Comfort और स्पेस के मामले में हमें इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। इतना मिल रहा है। और जब मैं स्ट्रेट बैठ रहा हूँ, मतलब सीधे बैठ रहा हूँ, तो मुझे इतना हेडरूम मिल रहा है, तो हेडरूम भी मेरे लिए परफेक्ट है। Under thigh support is also good here. ये अंडर थाई सपोर्ट है, आप देख सकते हैं, ठीक है, अच्छा लग रहा है, मतलब मेरे लिए परफेक्ट है। यहाँ पे जब मैं बैठ जाता हूँ तो मुझे आराम से कंफर्ट मिल जाता है और बिल्कुल अच्छे एंगल पे सीट यहाँ पे डिक्लाइन मिलती है। जैसा कि मैं ड्राइविंग सीट पे आ चुका हूँ तो मुझे यहाँ पे जो कंफर्ट मिल रहा है मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट किया है, इतना नी रूम देखने के लिए मुझे मिल रहा है। और थाई सपोर्ट यहाँ पे डिसेंट देखने के लिए मिल जाता है, थोड़ा सा और बढ़ाया जा सकता था पर मेरे लिए परफेक्ट है यहाँ पे। और जो हेड रूम है वो आगे इतना देखने के लिए मिल जाता है। तो जो यहाँ पे भी कंफर्ट देखने के लिए मिल रहा है फ्रंट सीट में, जहाँ पे मेरी जो हाइट है वो 5 फीट 11 इंचेस है और मैं थोड़ा सा फैट हूँ, उस हिसाब से मैं आराम से इसे चला सकता हूँ। मुझे सारी चीज़ें एक्सेस पे आ रही हैं। जो स्टीयरिंग व्हील है वो टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ आता है, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट देखने के लिए नहीं मिलता है। डोर ट्रिम्स की अगर बात करें, हार्ड प्लास्टिक का देखने के लिए मिलता है। ये वाला जो हिस्सा है ये आपको डोर लाइनिंग में फैब्रिक का देखने के लिए मिल जाता है और ये भी आपको डुअल टोन में देखने के लिए मिलता है, बेज और ब्लैक, और थोड़ा सा यहाँ पे प्रीमियम काम किया गया है ये सिल्वर इंसर्ट दे करके। डोर हैंडल में भी सिल्वर फिनिश देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे बॉटल होल्डर देखने के लिए मिल जाता है, मैगजीन होल्डर देखने के लिए मिल जाता है। और जो सॉफ्ट टच मटेरियल है यहाँ छोटा मिलता है, छोटा एरिया में दिया गया है जो डोर लाइनिंग है।
ओके, ये आपको डैशबोर्ड में भी देखने के लिए मिल जाता है, जो इसके लुक को काफ़ी लग्जरी और प्रीमियमनेस प्रोवाइड करता है। आप इसका थर्ड साउंड सुनिए, because गाड़ी काफ़ी सॉलिड फील होती है, 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन दिया गया है because गाड़ी में कीलेस एंट्री आती है। ये काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है, मतलब रेड इल्यूमिनेशन जो दिया गया है। तो ये है इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर का स्टार्टअप होता है। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर आपको यहाँ पे सिंपल सोबर सटल सा देखने के लिए मिलता है, ज़्यादा फैंसी और टेक्नोलॉजी से भरा हुआ नहीं है। आपको ये कभी देख के बोरियत नहीं महसूस होगी। That is one of the best thing about Honda company, जो अपनी गाड़ियों में प्रीमियम और लग्जरी देता है। यहाँ पे एनालॉग स्पीडोमीटर देखने के लिए मिल जाता है, बीच में बड़ा सा MID देखने के लिए मिलता है, multi information display black and white के साथ मिलता है। और इधर मिलता है आपको टैकोमीटर। ये जो डायल है इसकी मदद से मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले जो फंक्शनैलिटी है इसकी वो आप एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है एवरेज, जैसा कि अभी शो कर रहा है 7 kilometres per litre, trip B, trip A 8.4 kilometres और ऊपर शो कर रहा है आपको ओडोमीटर। क्लॉक शो कर रहा है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाता है। ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है तो अभी पार्किंग मोड में लगा हुआ है। ये रिवर्स में मैंने लगा दिया, ये ड्राइव मोड पे लगा दिया, ये स्पोर्ट्स मोड पे लगा दिया, ये अभी न्यूट्रल पे लगा दिया। टेम्परेचर जो है बाहर का वो मिल जाता है, फ्यूल गेज मिल जाता है और यहाँ पे मिल जाता है आपको instantaneous fuel economy, kilometre per litre लिखा है ना 0, 25, 50। नेसेसरी सारी वार्निंग लाइट्स आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करें तो फ्लैट बॉटम तो देखने के लिए नहीं मिलता और ना ही यहाँ पे लेदर रैपिंग मिलती है, बट जो फील है मटेरियल का वो काफ़ी सॉफ्ट टच है। स्पोक्स में आपको सिल्वर फिनिशिंग देखने के लिए मिल जाती हैं, सिर्फ ऑडियो, फ़ोन, ब्लूटूथ कंट्रोल देखने के लिए मिलता है। और ये ऑटोमेटिक CVT variant है, पैडल शिफ्टर भी देखने के लिए मिलते हैं सिल्वर फिनिश में। ये काफ़ी एक प्रीमियम फीचर है और स्पोर्ट्स कार वाला फील देता है। ये लाइट कंट्रोल्स हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बार जो चेंज किया गया है वो ऑटो हेडलैम्प का यहाँ पे किया गया है। और ये है वाइपर कंट्रोल्स। गाड़ी में टोटल 2 एयरबैग्स देखने के लिए मिल जाते हैं। विजिबिलिटी की आपको Honda amaze में कभी भी दिक्कत नहीं होगी, आराम से विजिबल हो रहे हैं बोनट के कॉर्नर्स। ऊपर की तरफ चलें तो सनवाइज़र में कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलता, टिकट होल्डर भी नहीं दिया गया है और ना ही वैनिटी मिरर दिया गया है। को पैसेंजर या को ड्राइवर साइड में वैनिटी मिरर मिल जाता है। जो IRVM है वो मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ आते हैं, डे नाइट फीचर के साथ में। ये रूम लैंप है, कैबिन लैंप जो आपको हेलोजन वाले देखने के लिए मिलते हैं।
जो फिनिशिंग है डैशबोर्ड की वो हार्ड प्लास्टिक की मिलती है, बट प्रीमियम फील देता है इसका dashboard. Plastic quality is good, really good, means it looks like premium type. मतलब ऐसा नहीं है कि चीप क्वालिटी का आपको हार्ड प्लास्टिक मिल रहा है। Honda amaze में आपको सिर्फ 4 स्पीकर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। ये सिल्वर इंसर्ट इसी के डैशबोर्ड में मिल जाते हैं, जो इसके लुक को काफ़ी प्रीमियम और बना देते हैं, लग्जूरियस इफेक्ट दे रहे हैं। ग्लव बॉक्स के साइज़ की बात करें, बड़ा है, अच्छा लग रहा है, प्रैक्टिकल है। जो इसकी कैपेसिटी अगर देखा जाए तो हम यहाँ पे कुछ रख सकते हैं, चीज़ें आराम से रख सकते हैं, ये चीज़ अच्छी है। बीच में 2 एसी के वेंट्स देखने के लिए मिल जाते हैं, एज यूजुअल हर गाड़ी में मिलते हैं। ट्रेपेजियम शेप के दिए गए हैं, नॉब्स हैं, उसमें क्रोम फिनिशिंग मिलती है और जो इसके पूरी सराउंडिंग बेजल है उसमें सिल्वर फिनिशिंग देखने के लिए मिलती है। और ये वाले जो एसी के वेंट है वो आपको रोम्बस शेप के मिलते हैं। ये बीम लेवल एडजस्टमेंट है हेडलैम्प्स का जो आता है। ये इसका बूट हो रहा है, Honda का लोगो आ गया। ये एक प्रोटेक्टिव शीट लगी रहती है, आप रिमूव कर दीजिएगा जब आप गाड़ी खरीदेंगे। अभी मैं रिमूव नहीं कर रहा हूँ because video बना रहा हूँ। पियानो ब्लैक की पूरी सराउंडिंग मिलती है, हजार्ड लैम्प का बटन देखने के लिए मिलता है सॉफ्ट टच में, काफ़ी प्रीमियम फील दे रहा है। और जो ये साइज़ है इसका वो 7 इंच का देखने के लिए मिलता है, LCD वाला दिया गया है। इसका इंटरफेस देख लेते हैं तो आपको रेडियो मिल जाता है, audio, USB video, photo, phone, Bluetooth audio connectivity,
Please say a command.
voice command देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से आप वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन कर सकते हो। इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में जो रिफ्लेक्शन आ रही है, मतलब ठीक है आपको विजिबल हो जाएगा, इतना आपको इंटरप्शन इसकी विजिबिलिटी में नहीं आएगी, मतलब आपको आराम से विजिबल हो जाएगा। Android Auto, Apple CarPlay, web link, DigiPad 2.0 पे बेस ये पूरा आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम 7 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है। अगर टच रिस्पॉन्स की बात करें, रिस्पॉन्सिव टच है, कैपेसिटिव टच के साथ आता है ये। Voice command,
Please say a command.
radio,
Radio. Say radio function to operate.
FM1,
FM1.
ये पूरी बटन्स दी गई हैं, सॉफ्ट टच, यही पियानो ब्लैक फिनिशिंग में। ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पे। ऑटो मोड, सिल्वर फिनिशिंग में ये डायल्स मिल जाते हैं आपको। मैक्स कूल फीचर दिया गया है, सबसे लो पे एसी को डाल देता है ये। जो चार्जिंग के यहाँ पे आपको मिलते हैं पोर्ट्स, एक तो ये 10 एम्पियर की USB देखने के लिए मिल जाती है, एक ये 1.5 एम्पियर का मिलता है और एक मिलता है सिगरेट लाइटर या हम कह सकते हैं 12 वोल्ट का डीसी सॉकेट। यहाँ पे आप अपना यूटिलिटी स्पेस में मोबाइल वगैरह रख सकते हो। एक यूटिलिटी स्पेस या कप होल्डर आप कह लो ये मिल जाता है, एक ये मिल जाता है। इसमें आप अपनी चाबी रख सकते हो स्मार्ट की। एक तो सीवीटी का ऑप्शन आता है और एक आता है मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन। तो ये सीवीटी वाला वेरिएंट है। ये सारे मोड्स हैं। आपको सिल्वर फिनिशिंग तो देखने के लिए मिल जाती है यहाँ पे, बट लेदर रैपिंग नहीं है। प्रीमियम लग रहा है, अच्छा लग रहा है। पार्किंग ब्रेक जो लीवर है यहाँ पे वो कोई भी क्रोम टिप वगैरह के साथ यहाँ पे नहीं दिया गया है। और ये भी एक यूटिलिटी स्पेस है जिस पे आप अपनी चाबी वगैरह रख सकते हो। ड्राइवर और को पैसेंजर के लिए यहाँ पे आपको आर्म रेस्ट देखने के लिए नहीं मिलता है। ये आपके ORVM fold और अनफोल्ड, राइट और left electrical adjustment controls, auto down oblique auto up feature देखने के लिए मिल जाता है अलॉन्ग विथ पिंच गार्ड, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। कैबिन लैंप बीच में देखने के लिए मिल जाता है, हेलोजन वाला है। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे फिक्स देखने के लिए मिलते हैं और चार देखने के लिए मिलते हैं। ड्राइवर साइड में भी दिया गया है। पीछे वाले पैसेंजर के लिए एक 12 वोल्ट का डीसी सॉकेट मिलता है। ट्रांसमिशन टनल के हम की बात करें, ठीक है, डिसेंट साइज का है, आराम से 3 लोग बैठ जाएंगे। बट यहाँ पे रिकमेंडेड यही रहता है हर गाड़ी की तरह कि बीच में एक बच्चा बैठे और दो साइड में एडल्ट बैठ जाएं, तो आपको यहाँ पे अच्छा स्पेस मिल जाएगा। सीट बैक पॉकेट मिलती है और को ड्राइवर साइड में भी। पीछे पार्सल शेल्फ मिलती है और यहाँ पे आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकरेजेस देखने के लिए मिल जाते हैं। सेफ्टी का यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखा गया है। रियर कंपार्टमेंट वाला डोर है। पावर विंडो के इल्यूमिनेटेड स्विच देखने के लिए नहीं मिलते। बॉटल होल्डर यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाता है। और जो विंडो के साइज दिए गए हैं वो भी काफ़ी बड़े दिए गए हैं, मतलब आपको यहाँ पे ऐसा नहीं लगेगा कि आपको सफिकेशन हो रहा है। काफ़ी बड़े साइज दिए गए हैं जहाँ से आपको एंटरिंग अच्छी मिल रही लाइट की। आ जाते हैं इस वीडियो के एंड की तरफ। Special thanks to smart city Honda जो कि होशंगाबाद रोड पे लोकेटेड हैं, जिन्होंने मुझे इस गाड़ी के लिए परमिशन दी कि मैं इसका वीडियो आपके सामने पेश कर सका। जो ये वेरिएंट है ये top of the line variant है जो कि पेट्रोल CVT है, VX variant है। जो इसकी कीमत है वो 10,25,000 रुपये है। बाकी इसका एक मैनुअल ट्रांसमिशन वेरिएंट भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आप वो भी आकर के यहाँ पे चेक कर सकते हो। अगर आपको अपनी नई Honda amaze या Honda का कोई भी व्हीकल खरीदना हो और अगर आप भोपाल से हो या भोपाल आए हो और आप प्लान कर रहे हो, so you can visit here. मतलब आपको पार्किंग स्पेस भी यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से मिल जाता है। आप आओ, अपनी गाड़ी लगाओ, आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपको पार्किंग नहीं मिल रही और आप अपना पूरा जो वैल्यू वाला टाइम है वो आप इसके साथ अपना स्पेंड कर पाओगे। अगर कंक्लूजन की बात करें, कॉम्पैक्ट सेडान है, आपको टाइट स्पेस में बढ़िया पार्क करने में भी अच्छा रहेगा, ज़्यादा बड़ी नहीं है, फैमिली के लिए परफेक्ट स्पेस मिलता है। मैन मैक्सिमम मशीन मिनिमम वाली यहाँ पे फिलॉसफी से इसको बनाया गया है।
सो जो कंफर्ट, प्रीमियमनेस, लग्जरी पना जो इसके एक प्रीमियम सेडान वाला मिलता है। सो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। I hope आपको इस वीडियो में सब चीज़ें पता चल गई हों न्यू Honda amaze के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिए। Thanks for watching me so patiently and bye bye.